जहां जहां प्रभु श्री राम का नाम आता है वहां भगवान hanuman का जिक्र भी हो ही जाता है। जब तक इस धरती पर प्रभु राम का नाम रहेगा तब तक राम भक्त hanuman भी रहेंगे। आप सभी ने हनुमान चालीसा का कभी न कभी तो पाठ जरूर किया होगा और कुछ लोग अपने दैनिक जीवन में रोज इसका पाठ भी करते होंगे। हनुमान चालीसा की रचना स्वामी तुलसीदास जी ने अवधी भाषा में की थी। हनुमान चालीसा का अर्थ हमने यानी Gyan Villa यूट्यूब चैनल ने आपको इन दो वीडियोस में बताया था और आप सब ने इन वीडियोस को बहुत प्यार भी दिया था। लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि आखिरकार तुलसीदास जी ने हनुमान चालीसा की रचना कैसे की? और तो और इस रचना का संबंध मुगल बादशाह अकबर से भी है। तो चलिए मिलकर जानते हैं हनुमान चालीसा की रचना की कहानी के बारे में। नमस्कार मित्रों, आपका Gyan Villa यूट्यूब चैनल में स्वागत है। धार्मिक साहित्य में यह वर्णन मिलता है कि गोस्वामी तुलसीदास हनुमान चालीसा के रचयिता हैं, लेकिन आप शायद यह जानकर हैरान हो जाओगे कि रामचरितमानस की रचना करने वाले महान संत तुलसीदास जी ने जेल में रहकर इसकी रचना की थी। यह कहानी उस दौर की है जब हिंदुस्तान में मुगलों का शासन हुआ करता था। मुगल बादशाह अकबर के राज्य में हिंदू धर्म को मानने वाले लोग खुद को सुरक्षित नहीं समझते थे। मुगलों का राज्य धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा था। कहा जाता है कि उसी दौर में एक दिन भगवान राम के परम भक्त तुलसीदास को अकबर ने अपने दरबार में बुलाया और कहा कि मैं प्रभु श्री राम के दर्शन करना चाहता हूँ। तब गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा, हे राजन, हमारे आराध्य देव प्रभु श्री राम तो केवल और केवल अपने भक्तों को ही दर्शन देते हैं और आप तो उनके भक्त भी नहीं हैं, तो आपको वह दर्शन कैसे दे सकते हैं। तब अकबर ने कहा कि आपकी श्री राम से मुलाकात कैसे हुई? तब तुलसीदास जी ने कहा कि राम कथा सुनाते सुनाते मेरी मुलाकात एक दिन hanuman जी से हुई। तब उन्होंने मुझसे कहा कि चित्रकूट के घाट पर आपको प्रभु श्री राम के दर्शन होंगे। मैं घाट पर एक दिन बैठा हुआ था, तभी दो युवक दिखाई दिए, लेकिन मैं उन्हें पहचान नहीं सका। इस बात से मैं बेहद उदास था। तब hanuman जी ने कहा कि चिंता मत करो, दूसरे दिन फिर प्रभु श्री राम तुम्हें दर्शन देंगे। दूसरे दिन जब मैं चंदन घिस रहा था तब प्रभु श्री राम बाल रूप में आए और कहा कि बाबा मुझे भी चंदन लगा दो। hanuman जी ने सोचा कि कहीं मैं इस बार भी उन्हें पहचानने में भूल न कर जाऊं। तब hanuman जी ने तोते का रूप धारण कर एक चौपाई पढ़ी। उसके बाद प्रभु श्री राम को मैंने तिलक लगाया। बस यही मेरी भगवान दर्शन की कहानी है। लेकिन राजन, अगर आपको भगवान के दर्शन करने हैं तो आपको इसके लिए हिंदू धर्म अपनाकर भगवान की भक्ति करनी होगी, तभी प्रभु श्री राम आपको दर्शन देंगे। इतना सुनते ही मुगल शासक अकबर भड़क उठा और उसने तुलसीदास जी को खूब खरी खोटी सुनाई और उन्हें जेल में डाल दिया। हालांकि इतिहास की कई किताबों में इस बात का वर्णन मिलता है कि अकबर हिंदू धर्म का विरोधी नहीं था, उसे एक अच्छे शासक के रूप में दिखाया गया है। लेकिन तुलसीदास जैसे संत के साथ ऐसी घटना की कहानी उसके हिंदू विरोधी स्वभाव को दर्शाती है। हालांकि तुलसीदास जी जैसे संत व्यक्ति को अकबर के इस व्यवहार से कोई भी आपत्ति नहीं हुई। वह कुछ कहने के बजाय कारागार में कैद हो गए। वहां बैठकर तुलसीदास जी हनुमान जी के गुणों का वर्णन करने लगे। जेल में बैठे बैठे ही उन्होंने भगवान हनुमान के गुणगान में चालीस चौपाइयां लिख दी, जिन्हें आज हनुमान चालीसा कहा जाता है। लेकिन इसी दौरान एक ऐसी घटना हुई जिसने अकबर का दिमाग ही हिला दिया। कहते हैं कि फतेहपुर सीकरी में कारागार में जहां तुलसीदास जी बंद थे, उसके आसपास अचानक बंदरों की संख्या बढ़ गई। सभी चौपाइयों की रचना के बाद तुलसीदास जी उन्हें पढ़ रहे थे तो वहां बंदरों का झुंड उमड़ पड़ा और एक बूढ़ा बंदर बिल्कुल आखिरी तक एक एक चौपाई सुनता रहा। कहते हैं कि वह बूढ़ा बंदर कोई और नहीं बल्कि स्वयं हनुमान जी थे। इसीलिए यह कहते हैं कि तुलसीदास जी द्वारा लिखी गई हनुमान चालीसा पहली बार खुद हनुमान जी ने ही सुनी थी। तुलसीदास जेल में जहां भक्ति भाव में डूबे हुए थे, वहीं कारागार की सुरक्षा में तैनात सैनिक बंदरों की वजह से परेशान थे। कहा जाता है कि जहां भी भगवान हनुमान जी की पूजा होती है, उनके गुणगान किए जाते हैं, बंदर वहां आसपास पहुंच ही जाते हैं। और यहाँ तो जेल में रहने के बावजूद तुलसीदास हनुमान जी के गुणों का बखान कर रहे थे, इसीलिए बंदरों ने इतना उत्पात मचाया कि वहां के सुरक्षा कर्मी भी परेशान हो गए। तो उसके मंत्रियों ने सलाह दी कि महाराज, आप तुलसीदास जैसे संत को कारागार से मुक्त कर दीजिए, वरना बंदरों का आतंक कम नहीं होगा, क्योंकि हमने सभी तरह के उपाय करके देख लिए, बंदर शायद इसी वजह से लोगों को भयभीत कर रहे हैं। तब अकबर ने कहा कि ठीक है। कहते हैं कि अकबर ने जैसे ही तुलसीदास को जेल से रिहा करने का आदेश दिया, बंदरों का आतंक तुरंत ही थम गया। इन्हीं वानर सेना के सहारे तो प्रभु श्री राम ने लंका का युद्ध जीत लिया था, तो भला तुलसीदास जी को जेल से रिहा करवाना उनके लिए कौन सी बड़ी बात थी। आजकल ऐसी पुरानी कहानियां किताबों में नहीं मिलती। आपने मुगलों का इतिहास जरूर पढ़ा होगा जिसमें अकबर के शासन और उसके युद्धों का व्याख्यान किया हुआ है, लेकिन ऐसी कहानियों को कहीं जगह नहीं मिलती, क्योंकि इतिहास में धर्म को जगह देने की जब भी बात आई है तो इतिहासकारों ने यह कहकर पीछा छुड़ा लिया कि पता नहीं ऐसी कहानियों की क्या विशेषनीयता होगी। आपको शायद यह जानकर हैरानी होगी कि हनुमान चालीसा दुनिया भर में सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाली पुस्तक मानी जाती है। इन्हीं इतिहास के अनसुने किस्सों को बताने के लिए हमने Gyan Villa हिस्ट्री चैनल की शुरुआत भी की है, जिसे आप अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारे हिंदुस्तान में ज्यादातर लोग भूत प्रेत के डर से हनुमान चालीसा की एक चौपाई को याद रखते हैं। हर शनिवार और मंगलवार लोग हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं। पहली दस चौपाई में हनुमान जी की शक्ति के बारे में बताया गया है, जबकि ग्यारह से बीस तक की चौपाई में भगवान राम का गुणगान किया गया है। इसके अलावा ग्यारह से पंद्रह तक लक्ष्मण जी के बारे में बताया गया है और आखिरी चौपाई भगवान हनुमान की कृपा के बारे में बताती है। हनुमान चालीसा पढ़ने वाले व्यक्ति को कभी भी भूत प्रेत या अकाल मृत्यु का डर नहीं होता, इसीलिए कहते हैं व्यक्ति को रोज एक बार हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करना चाहिए। तो मित्रों, यह था आज का हमारा वीडियो। अब मैं मिलूंगा आपको अगले ऐसे ही किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।